क्वेश्चन पेपर में आपको एक साइड हिंदी में और एक साइड अंग्रेजी में दिया रहता है, तो आपको जो भी लैंग्वेज अच्छा समझ में आता है उसमें आप क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दिया गया है दी गई श्रेणी की अगली संख्या ज्ञात करें, प्रश्न संख्या एक से तीन तक। तो यहाँ जो संख्या दिया है सात, अट्ठाईस, उनचास, सत्तर, इक्यानवे, एक सौ बारह, तो यहाँ अगला संख्या क्या होगा हमें निकालना है। तो इस तरह के सवाल को कैसे हल करना चाहिए, इसके बीच के डिफरेंस को निकाल करके, ज़्यादातर सवाल में डिफरेंस ही बन जाता है। तो चलिए इसका डिफरेंस निकालते हैं और देखते हैं क्या आएगा। सात से अट्ठाईस कैसे होगा, तो इसका मतलब है इक्कीस जोड़ा गया है। अट्ठाईस से उनचास इसमें भी इक्कीस जोड़ा गया है। उनचास से सत्तर इसमें भी इक्कीस को जोड़ा गया है। सत्तर से इक्यानवे इक्कीस जोड़ा गया है। इक्यानवे से एक सौ बारह इक्कीस जोड़ा गया। देखिए सभी में पैटर्न क्या मिला कि इक्कीस जोड़ा गया है सब में। तो हम लोग क्या करेंगे कि लास्ट वाला जो संख्या एक सौ बारह उसमें भी क्या करेंगे, इक्कीस को जोड़ देंगे। अगर इसको इक्कीस जोड़ते हैं तो ये निकल के आता है एक सौ तैंतीस। तो हमारा सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन एक। दूसरा क्वेश्चन लेते हैं। तो सत्रह से अठारह कैसे होगा, प्लस एक किया गया। अठारह से बाईस प्लस चार, उसके बाद बाईस से इकतीस तो प्लस नौ किया गया है, और इकतीस से सैंतालीस तो प्लस सोलह किया गया। तो इसमें कौन सा पैटर्न मिला, एक कैसे आया, एक का वर्ग है। चार कैसे आया तो दो का वर्ग है। नौ कैसे आया, तीन का वर्ग। सोलह कैसे होगा तो चार का वर्ग। तो इसका मतलब एक का वर्ग जोड़ा दो का, तीन का, चार का। तो अब हम लोग को क्या करना है, पाँच के वर्ग को जोड़ना है। तो अगर हम लोग सैंतालीस में पाँच के वर्ग यानी पच्चीस को जोड़ते हैं तो कितना निकल के आएगा, पाँच का वर्ग पच्चीस होता है। तो इसको अगर जोड़ते हैं सैंतालीस में पच्चीस को तो बहत्तर निकल के आता है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन डी। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन को अगर हम लोग देखें, तीसरा सवाल सड़सठ है, इकहत्तर है, तिहत्तर है, उनासी है, तिरासी है। ज़रूरी नहीं कि सभी क्वेश्चन इस तरह का डिफरेंस ही बन जाएगा, कुछ में वर्ग क्या रहता है, कुछ में घन क्या रहता है, किसी में जोड़ घटाव गुना भाग कुछ भी कर सकता है। यहाँ पर देखिए, यहाँ सड़सठ एक अभाज्य संख्या, उसके बाद अगला अभाज्य संख्या इकहत्तर, ये अभाज्य संख्या पे आधारित प्रश्न है। तो सभी अभाज्य संख्या है, तो तिरासी के बाद अगला अभाज्य संख्या कौन सा होता है, नवासी। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। चौथा प्रश्न देखिए, अब यह लेटर में आ गया, तो इस तरह से लेटर में आएगा और अगला पूछेगा। तो आपको सबसे पहले क्या करना है, इसे संख्या में कन्वर्ट करना। संख्या में कैसे करेंगे, तो ए से जेड तक के आपको क्रम को याद रखना है कि कौन सा लेटर कितना नंबर पे है। जैसे जेड कितना नंबर पे है, छब्बीस नंबर पे। डब्लू कितना नंबर पे आता है ए बी सी डी में, तेईस नंबर पे। एस उन्नीस नंबर पे, पी सोलह नंबर पे, एल कितना पे आता है बारह पर, आई नौ पर और ई आता है पाँच पर।
ठीक है, अब देखिए इसके बीच का डिफरेंस, तो छब्बीस से तेईस यानी माइनस तीन, तेईस से उन्नीस यानी माइनस चार, उन्नीस से सोलह यानी माइनस तीन, सोलह से बारह यानी माइनस चार, बारह से नौ यानी माइनस तीन और नौ से पाँच यानी माइनस चार। तो अब हमें क्या करना है, माइनस तीन किस में से करेंगे, लास्ट वाला संख्या, लास्ट में कितना है पाँच, और पाँच में से तीन को घटाते हैं तो क्या निकल के आता है दो, और दो का मतलब क्या हुआ, अगर इसको लेटर में लेंगे तो बी, यानी कि ऑप्शन ए हमारा सही है। पांचवा प्रश्न है, इसको भी उस तरह से हमको करना है। बी है पहले, तो बी कितना नंबर पर आता है दूसरा नंबर पे, ई कितना पर आता है पाँच, और एच आता है आठ नंबर पे। उसी तरह से अगला अगर हम लोग देखें तो अगला है के एन क्यू, तो के ग्यारह नंबर पे, एन चौदह नंबर पर और क्यू आता है सत्रह नंबर पे। टी कितना पर आता है बीस पर, डब्लू तेईस नंबर पर आता है और जेड आता है छब्बीस पे। तो अगला क्या होगा हमें निकालना है। तो अगर हम लोग इसके डिफरेंस को देखें तो दो से पाँच यानी प्लस तीन, पाँच से आठ यानी प्लस तीन, ग्यारह से चौदह प्लस तीन, चौदह से सत्रह प्लस तीन, बीस से तेईस प्लस तीन, छब्बीस से तेईस से छब्बीस प्लस तीन, यानी सभी में क्या किया गया प्लस थ्री किया गया है। तो उसी तरह से लास्ट जो संख्या है उसमें अगर हम लोग प्लस थ्री करें तो छब्बीस पर तो ए बी सी डी खत्म हो जाता है जेड, तो उसके बाद फिर ए से शुरू हो जाएगा। तो अगर हम लोग छब्बीस में थ्री जोड़ते हैं तो क्या आएगा थ्री, फिर तीन तीन का डिफरेंस था तो तीन छः नौ आ जाएगा। चूँकि इसमें लेटर में है आंसर तो थ्री नंबर क्या है सी, सिक्स नंबर क्या है एफ और नौ नंबर क्या है आई, तो सी एफ आई हमारा क्या हो जाएगा राइट आंसर, यानी ऑप्शन नंबर टू इसका सही है। छठा प्रश्न देखिए, एल कितना पे आता है बारह पर, एक्स कितना पे आता है चौबीस पर और एफ आता है छः नंबर पे। उसी तरह से एम कितना पर आता है तेरह नंबर पे और उसके बाद टी है बीस नंबर पे, जे है दस नंबर पे। अगला एन है चौदह पर, पी है सोलह नंबर पर और एन है चौदह नंबर पर। फिर उसके बाद ओ है पंद्रह नंबर पे और उसके बाद एल बारह पर और उसके बाद आर अठारह पर। ठीक है, तो अगर इसमें डिफरेंस देखिएगा तो देखिए यहाँ पहला में क्या था बारह, दूसरे में तेरह, फिर तीसरा में चौदह, फिर उसके बाद अगला में पंद्रह। तो इस तरह से अगर हम लोग देखेंगे तो क्या निकल के आ रहा है कि इसमें सभी में एक एक बढ़ाया गया। यहाँ पर देखें तो बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, अब क्या आता सोलह आता है ना। उसके बाद यहाँ एक्स को देखें तो चौबीस और इसमें है टी यानी बीस, तो इसमें क्या किया, चार को माइनस कर दिया, ठीक है, यहाँ पी फिर यानी चार चार को माइनस कर रहा है, तो बारह एल बारह पे होता है, अगर इसमें से चार को घटाएंगे तो कितना आएगा, आठ। उसी तरह से लास्ट वाला में क्या किया है, एफ है इसमें जे है, तो छः चार दस, दस चार चौदह, चौदह चार अठारह, चार बाईस, तो सोलह आठ बाईस। तो अगर इसको हम लोग लिखेंगे, सोलह नंबर पे क्या है, पी है, आठ नंबर पे क्या है, एच है, और वी है बाईस नंबर पे, तो पी एच भी हमारा क्या निकल के आएगा, राइट आंसर। तो इस तरह से आपको सॉल्व करना है। इसी तरह से अगला प्रश्न पे चलते हैं। जेड है, यू है, क्यू, तो जेड कितना पे है, छब्बीस पे, यू कितना पर है, इक्कीस नंबर पे। अल्फ़ाबेट का क्रम आपको याद रखना है। क्यू कितना नंबर पे है, सत्रह नंबर पे, बीच का पूछा जा रहा है, और यहाँ है एल यानी बारह। तो देखिए यहाँ छब्बीस से इक्कीस माइनस पाँच किया, इक्कीस से सत्रह माइनस चार किया, तो अब हम लोग क्या करें, यहाँ माइनस थ्री कर देते हैं, तो सत्रह में से तीन जाएगा, कितना बच जाएगा, चौदह, और चौदह नंबर पर कौन सा संख्या आता है, एन आता है, तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, एन। चलिए अब आपको अलग टाइप का सवाल है, इसको भी आपको सॉल्व करना है। तो देखिए अब यहाँ प्रश्नों में गुप्त पद संख्या को ज्ञात कीजिए, आठ से बारह नंबर क्वेश्चन में। यहाँ पर देखिए ए नंबर का जो है, यहाँ दो है, चार है, यहाँ बीस दे दिया, और दूसरे में यहाँ पे नब्बे दे दिया, तो यहाँ पर क्या होगा हमें निकालना है। तो इस तरह के सवाल में आपको ये समझना होता है कि इसमें क्या किया कि यहाँ पर बीस आ गया, और इस सवाल में क्या किया कि नब्बे आ गया। अगर ये पता चल जाए तो इसमें भी वही काम हमको करना है। तो ध्यान से देखिए इसमें क्या किया गया। आठवां प्रश्न में क्या किया गया, चलिए समझते हैं। यहाँ पे दो है, यहाँ पे चार है, तो यहाँ पे दो का क्या ले लिया, वर्ग ले लिया, और यहाँ पे चार का वर्ग ले लिया। तो दो का वर्ग होता है चार और चार का वर्ग सोलह, और सोलह चार कितने हो जाते हैं, बीस। तो इसलिए यहाँ पर लिखा बीस। कहने का मतलब जो बाकी दो संख्या उसके वर्ग को जोड़ा गया। इसी में तीन का वर्ग नौ और नौ का वर्ग इक्यासी, और उसको जोड़ करके आया नब्बे। तो वही काम हमको अगला संख्या में करना है। तो एक का वर्ग एक हो जाएगा और पाँच का वर्ग पच्चीस, ठीक है। एक का वर्ग लेते हैं तो एक और पाँच का वर्ग पच्चीस, तो अगर इसको जोड़ते हैं तो कितना आता है, छब्बीस आएगा हमारा सही आंसर। अगला प्रश्न देखिए, यहाँ पे नौ है, तेरह है, बाईस है, तो यहाँ पर क्या होगा हमें पता लगाना है। तो यहाँ पे कुछ अलग है, तो यहाँ नौ से तेरह लिखा, अगर हम लोग इसको ऐसे लिख लें नौ तेरह बाईस अगला निकालना है। देखिए नौ से क्या है चार तेरह और तेरह से बाईस, तो इसका मतलब है तेरह सात बीस, तो यानी नौ प्लस किया गया है। तो यहाँ चार प्लस किया, यहाँ नौ प्लस किया, यानी दो का वर्ग प्लस किया, इसमें तीन का वर्ग प्लस किया। तो अब हमें क्या करना है, चार का वर्ग प्लस करना है। तो अगर हम बाईस में सोलह को जोड़ देते हैं तो कितना निकल के आएगा, इसका सही आंसर क्या निकल के आएगा हमारा अड़तीस। नेक्स्ट प्रश्न देखिए दस नंबर का, यहाँ पर बीच में बारह आया, यहाँ इक्कीस आया, तो यहाँ पर क्या आएगा हमें ज्ञात करना है। तो आया कैसे, चलिए देखते हैं इसको कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखिए यहाँ पाँच है, छः है, यहाँ चार। पाँच गुना छः गुना अगर चार करते हैं तो होता है छः पंचे तीस चौके एक सौ बीस, और यहाँ पे लिखा क्या है बारह, यानी कि जीरो को हटा करके लिख दिया। इसी तरह से इसमें देखिए छः है, सात है, पाँच है, तो कितना हो जाएगा छः सत्तर बयालीस पंचा होता है दो सौ दस, और इसमें से जीरो हटा दिया, सिर्फ इक्कीस लिख दिया। तो वही काम हम लोग अगला में कर देते हैं। तो आठ चौके बत्तीस दहीन कितना हो जाएगा तीन सौ बीस, और इसमें से अगर जीरो हटा के लिखें तो हमारा आ जाएगा आंसर बत्तीस। देखिए किस तरह से आपको सवाल पूछेगा। अगला क्वेश्चन देखिए ग्यारह नंबर का, तो यहाँ पे बीच में तिरानवे कैसे आया ये हमें सोचना है, तो कैसे आ सकता है चलिए देखते हैं। तो यहाँ पाँच है, इधर पंद्रह है, तो पाँच गुना अगर हम लोग पंद्रह कर देते हैं और प्लस इसमें कर देते हैं तीन गुना छः, तो ये होता है पंद्रह पचा पचहत्तर और छतरी अठारह, और इसको जोड़ते हैं तो क्या निकल के आएगा तिरानवे। ठीक है, तो समझ में आ गया किस तरह से किया है, दोनों साइड वाला गुना कर दिया और इधर भी दोनों साइड वाला गुना करके जोड़ दिया गया है। तो वही काम हम लोग कर दें इसमें, तो ये हो जाएगा सात गुना पाँच और प्लस हो जाएगा नौ गुना छः, तो सात पंचे पैंतीस प्लस नौ छः का चौवन, पैंतीस और चौवन को अगर हम लोग जोड़ें तो यह आता है नवासी। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा नवासी, यानी ऑप्शन डी। इस तरह के सवाल को आपको प्रैक्टिस करना है, इसको पजल बोलते हैं, पहेली बोलते हैं, तो इसको आपको काफ़ी सॉल्व करना है अगर आपके पास गाइड है तो। चलिए बारह का देखते हैं। यहाँ बीच में अस्सी आया है, तो अस्सी कैसे आया अगर ये पता चल जाए तो हमको यहाँ पर क्या होगा ये भी पता चल जाएगा। तो चलिए इसको देखते हैं।
यहाँ पंद्रह है, इधर पाँच है, इसको क्या किया है, पंद्रह में से पाँच को घटा लिया और इसको गुना कर दिया दो प्लस छः से, इस इस साइड वाले को जोड़ दिया, इस साइड वाले में से घटा दिया, फिर दोनों को गुना कर दिया। पंद्रह में से पाँच किया दस और छः दो हो गया आठ, दस आठ है अस्सी। देखिए समझ में आ गया कैसे आया अस्सी, इधर वाले को घटा लिया, इधर वाले को जोड़ के गुना कर दिया। तो वही काम हम लोग इसमें कर दें। तो यहाँ पे अगर तेरह में से ग्यारह घटाते हैं दो बचता है, इधर सोलह और आठ को जोड़ते हैं तो चौबीस होता है, और दोनों को अगर गुना कर दें तो कितना हो जाएगा अड़तालीस। तो इसका सही आंसर निकल के आएगा अड़तालीस। चलिए अब आपको कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन है, यह अनुपात में दिया है। फिर जिस प्रकार पृथ्वी संबंधित है सूरज से, तो उसी प्रकार चांद किससे संबंधित है, हमें ये निकालना है। देखिए पृथ्वी क्या करता है, सूरज की परिक्रमा करता है, इसी प्रकार संबंधित है। तो चांद किसका परिक्रमा करेगा, पृथ्वी का। तो इसका राइट आंसर हो गया पृथ्वी। उसी तरह से देखिए यहाँ चूहा है बिल्ली, तो मक्खी क्या होगा। तो यहाँ पे समझे तो चूहा को कौन खाता है, बिल्ली, तो मक्खी को कौन खाएगा, मकड़ी। उसी तरह से अगला क्वेश्चन है ग्रंथगारिक पुस्तकें, तो साहूकार। ग्रंथगारिक जो है पुस्तक लिखता है तो साहूकार क्या करता है, यह पैसा देता है। यहाँ तेईस है, इधर तेरह लिख दिया, तो चौवन क्या होगा। तो अगर इसको हम लोग सॉल्व करें तो क्या आता है, तेईस से तेरह कैसे आएगा, इसका मतलब है दस को माइनस किया गया है, तो चौवन से अगर हम लोग दस को माइनस करें तो क्या आएगा, चौवालीस आएगा। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, चौवालीस। इधर एक सौ तेईस है, इधर चार है, इधर सात सौ छब्बीस है, तो क्या आएगा, चलिए इसको निकालते हैं। तो यहाँ देखिए चार तिया इधर बारह कर दिया, तो इधर हो जाएगा बारह छक्का, यहाँ बारह दे देंगे तो बारह छक्का बहत्तर। अब यहाँ चार ऑप्शन है, इसमें से विषम को छांटना है, जो सबसे अलग है वही हमारा आंसर होगा। तो इसमें इसमें सबसे अलग कौन सा है, पंचांग, वर्ष, दिनांक, महीना। पंचांग में क्या होता है कि हम लोग ये ये सभी चीज़ क्या एक संबंधित है, तारीख लिखते हैं, फिर महीना लिखते हैं, फिर वर्ष लिखते हैं। लेकिन पंचांग में क्या करते हैं, ये सब चीज़ को देखते हैं। तो यही इसका राइट आंसर हो जाएगा। गंध है, सूंघना है, दूषित है, खुशबू है, क्या हो सकता है इसका सही आंसर, कौन सबसे अलग दिखाई दे रहा है? गंध, दूषित, खुशबू, ये सभी क्या है, विशेषण है, विशेषता बता रहा है। लेकिन सूंघना क्या है, क्रिया है, तो इसलिए सूंघना इसका सही आंसर हो सकता है।
कछुआ है, बतख है, सांप है, व्हेल मछली है। तो कछुआ, बतख और सांप ये सभी क्या है? उभयचर प्राणी, यानी पानी में भी रह सकता है, ज़मीन पे भी रह सकता है, लेकिन व्हेल क्या है? पानी में रहने वाला जीव है, तो यही सही आंसर हो जाएगा। छः है, बारह है, सात है, नौ है। तो अगर इसको हम लोग देखें तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? सात, क्योंकि बाकी सभी तीन से विभाजित है लेकिन ये नहीं है, या ये से भी कह सकते हैं ये अभाज्य संख्या है, बाकी सभी अभाज्य संख्या नहीं है। अगला क्वेश्चन देखिए बाईस का, एक सौ चालीस है, दो सौ चालीस है, तीन सौ साठ है और चार सौ अस्सी है। तो अगर इस सब को देखें तो ये सब बारह से विभाजित है और एक सौ चालीस बारह से विभाजित नहीं है, तो यही सबसे अलग है, वही आंसर हो सकता है। अब आपको इस टाइप के क्वेश्चन भी देखने को मिलेंगे, तो जिसको कि यहाँ स्क्रीन पर बताना संभव नहीं है, तो ऐसे क्वेश्चन को हम बोर्ड पर सॉल्व करके बताएंगे। ठीक, पच्चीस तक कुछ ऐसे ही क्वेश्चन है। अब अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आँख हाथ कहलाती है, हाथ मुंह कहलाती है, मुंह कान कहलाती है, कान नाक कहलाती है और नाक जीभ कहलाती है, तो व्यक्ति निम्नलिखित में से किससे सुनेगा? तो इस टाइप के प्रश्न में विद्यार्थी फंस जाते हैं, जो कि काफ़ी इजी है। तो यहाँ पे ध्यान आपको देना है, सुने, किससे सुनेगा, किससे सुनता है? कान से। लेकिन यहाँ पे ये ध्यान देना है कि यहाँ पर कान को क्या कह रहा है, यहाँ कान नाक कहलाती है। सवाल क्या कर रहा है? कान को नाक कह रहे हैं, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा नाक। यहाँ पे कान आंसर नहीं होगा, किससे सुनेगा तो विद्यार्थी लगा देता है कान, लेकिन इसका आंसर होगा नाक, क्योंकि इसमें कान को नाक कहा जा रहा है। तो इस टाइप के सवाल आते हैं एग्जाम में। अगर पानी खाना कहलाता है, खाना पेड़, पेड़ आसमान कहलाता है, आसमान दीवार कहलाता है, तो फल निम्नलिखित में से किस पर उगेंगे? तो फल किस पे उगता है? पेड़ पे। तो इस सवाल में देखना है कि पेड़ को क्या बोलते हैं, यहाँ पेड़ को आसमान कहते हैं, तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा आसमान। ठीक है, तो इस तरह के भी सवाल आपको देखने को मिलते हैं। तो बाकी जो सवाल बच गया इसके लिए आपको नेक्स्ट वीडियो का इंतज़ार करना होगा, इसलिए आपको आगे का भी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके बताइएगा।